हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू कॉमर्टाटा 24-7 बच्चों हमारी जो सिरीज चल रही है वहाँ पे आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं कि क्या कॉर्डिनेशन से होने वाले फाइदे हैं और कॉर्डिनेशन किस तरीके से एक और्गनाइजेशन में अपनी बहुत महत्व पूर्ण भूमिका निभाता है उस और्गनाइजेशन की सक्सेस में कॉर्डिनेशन का मतलब है सब लोग साथ मिलके काम करें चाहे वो मेनेजर हो चाहे वो लोवर लेवल मेनेजमेंट का हो चाहे वो मिडिल लेवल मेनेजमेंट का हो चाहे वो सुपरवाइजर हो लीडर हो और चाहे वो normal और simple employees हों जो organization में अपने तन मंधन से काम कर रहे हों तो coordination कितना जदा important है और किस प्रकार से एक organization को coordination करने के बाद कुछ फाइदे देखने के लिए मिलेंगे आज अपनी topic में हम यही cover करने वाले हैं तो आई यह शुरू करते हैं और सबसे पहले आज हम जानने ह कोईश करते हैं डाइग्राम की मदद से कि coordination basically होता क्या है तो बच्चों आप देख रहे होंगे कि सारे रास्ते जैसे कि वह ना कहते हैं कि सारी नदिया मिलके कहां चली जाती है समुंदर में चली जाती है तो नदिया क्या है अलग-अलग employees और समुंदर क्या है आपका पू है लेकिन सबकी मंजिल क्या है सबकी मंजिल है बीच में जो की है आपका organization का objective तो coordination में हम बेसिकली क्या करते हैं हम अपनी activities को coordinate करते हैं हम साथी हाथ बढ़ाना सबका साथ सबका विकास सबका सबके विश्वास के धारणा पर चलते हैं कि सब लोग काम करें और organization को फाइदा है इस इस definitions को आप समझ के अपने words में आप business studies के paper में लिखके आ सकते हैं देखे coordination is a function of management which ensures that different departments and groups work in synchronization sync मतलब synchronization सारे group सारे department सारे लोग synchronization में काम करें यही होता है coordination अचा coordination को हम लोग एक word कहते हैं जिसका नाम होता है essence of management तो आप यह भी समझत मलब इसको नोट कर लीजे कि coordination को essence of management भी कहा जाता है क्योंकि essence of management इसमें से कहा जाता है क्योंकि coordination बहुत ही जादा important है किसी भी organization की success को ensure करने के लिए therefore there is unity of action among the employees groups and departments इससे क्या होता है बेटा कि जो अलग-अलग action कर रहे है उनमें unity आ जाएगी एकता आ जाएगी और कोई भी बड़ी चीज बिना एकता के संभब नहीं है तो unity of action आता है employees के बीच में groups के बीच में और अलग-अलग department के बीच में जैसे फर्स कीजिए बेटा कि Tata company और Tata Motors इनकी एक branch है एक ऐसी company जो गाडियां बनाती है तो गाडी को बनने के लिए production department भी होगा गाडी को बेशने के लिए marketing क्या आना है unity of action ensure करना है it also bring harmony in carrying out the different tasks and activities to achieve the organization's objectives और बच्चों एक बात और harmony होनी चाहिए harmony का मतलब होता है कि खुशी-खुशी काम करें ऐसा ना हो कि काम कर रहें लेकिन चेहरे पे मुस्कान ना हो तो चेहरे पे मुस्कान के साथ काम करें खुश रहें और एकता में रहें तो harmony ensure करनी है ताकि वो different different tasks को carry out कर सके और organization के objectives को definitely achieve कर सके coordination is an important aspect of any group effort when an individual is working there is no need for coordination जब एक अकेला इंसान काम कर रहा हो तो coordination की जरूरत नहीं पड़ती है जैसे बेटा कहानी को लिखने आप 10 राइटर मिलके कहानी को नहीं लिख सकते हैं एक कहानी को लिखने के लिए एक ही राइटर काफी है तो वहाँ पे बेटा coordination की जरूरत नहीं है लेकिन जहां पर एक या एक से ज़्यादा लोग लगते हैं वहाँ पर प्रकार से एक organization को फाइदा दिलाएगा क्या benefits होने वाले हैं coordination के तो सबसे पहला encourage team spirit अगर आप coordination करके चलेंगे ना तो team spirit बनी रहेगी जैसे बेटा cricket की team को देखिए है ना गयारा खिलाडी होते हैं गयारा players होते हैं और सारे के सारे team spirit में रहते हैं अगर विराट के employees काम नहीं करेंगे बिल्कुल करेंगे तो इसका मतलब यह होता है कि इनकी team spirit encourage होती है जब हम coordinate करके चलते हैं लोगों से ओके जी give proper direction काम को proper direction मिल पाती है काम अच्छे से कर पाते हैं लोग जब coordination में रहते हैं अगर ऐसा नहीं होगा तो भाई सब लोग अपना अपने काम में busy रहेंगे और organization के objectives achieve नहीं हो पाएंगे facilitate motivation अगर हम coordinated rate है तो motivation भी अंदर से आ दिए देखिए क्या होगा माल लीजे कि 3-4 लोग है और वो किसी एक particular project पे काम कर रहें अब अगर एक बंदा बहुत मेहनत से काम कर रहें तो बाकी के लोगों को भी उसको देख के motivation मिलनी जाहिए कि अरे यार वो अच्छा काम कर रहा है मुझे उसके जैसा बनना है ठीक है makes optimum utilization of resources यहाँ पे resources के optimum utilization की बात हो रही है कि अरे बहिया ऐसा coordination करो जहां पे बिलकुल भी resources का wastage ना हो resources optimally utilized हो सके help to achieve objective quickly अच्छा क्या होगा बेटा जब एक काम को ज़्यादा लोग करेंगे न तो objective जल्दी अचीव हो पाएंगे ठीक है माल लीजे घर में दिवाली की साफसफाई हो नहीं है अब मम्मी अकेले लगी पड़ी है सुबेच से ही और दिवाली की साफसफाई करे जा रही है करे जा रही है अब बेटा उनको हो सकता है एक से दो दिन लग जाए पूरा घर का साफसफाई करने में लेकिन अगर घर के सारे हाथ बटाएंगे घर के कामों में तो वह जल्दी हो जाएगा बहुत सिंपल सी बात है तो बेटा औब्जेक्टिफ को क्विकली अचीव करने की बात हो रही है इंप्रूव रिलेशन इन दा ओर्गनाइजेशन में रिलेशन भी इंप्रूव होते हैं अगर आप मम्मी के का अगर काम स्टैंडर के हिसाब से होता है कि और अच्छा करेगी और अच्छा करेगी तो डफिनेट्ली और की गुडव भी इंप्रूव होगी तो बछे आज की टॉपिक्स आपको बिल्कुली इससांद में आ गया होगी कि क्या होता है coordination किस तरीके से important होता है कितना important होता है organization की success के लिए आगे की videos के लिए बेटा ऐसे ही जुड़े रही है चैनल में अगर नए है तो subscribe ज़रूर करिएगा commerce data 24 7 को and do share the video and do like the video Tata goodbye, all the best, जैन